पुस्पम फलम तोयम यो में भक्ति आप रहे अच्छती तद हम भक्ती उप्रतम अशनामी प्रयतात मनां इसलिए है अर्जुन जो भक्त मेरा सरद्दा के साथ प्रेम के साथ प्रेम मैं भक्त कोई पत्ता आरपन करता है तुलसी का पत्ता हो या सबजी हो पत्ते ही हैं जलम, तोयम, जल, फल, जो सरद्दा से, जो प्रेम से, योमे भक्त्या, भक्त्या मेंज बक्ति भाव से, शुद्ध भावना से, प्रेम भरी भावना से, के प्रभू स्वीकारो, मुझ गरीब का ये भूख स्वीकारो तद हम भक्ति उप्रतम उसकी भक्ति को देखकर गे, उसके प्रेम को देखकर गे मैं खाता हूँ, मैं खाता हूँ खाया है, विदुर का साग ही तो खाया, पत्ती ही तो खाये बिलनी के पास क्या था जंगल में, बेर थे, वो भी चाक-चाक के लाती तो उसकी प्रेम था, भावना थी शुद्ध कि मेरे प्रभु को मीठे बेर लेकर चलूं, और रोज लाती थे तोड़के, कि कभी तो आएंगे, आज नहीं आए तो कोई बाद नहीं, कल आएंगे फिर दूसरे दिन भी लाती थी, नहीं चक के लाती थी, कि ये बेर मीठा है, इस जाड के बेर मीठे हैं, मुझे लगता नहीं कि प्रतेग बेर को मुझे चकते होगी, जाड के एक बेर को चाक लो तो पता चल जाता है हम कभी अंगूर खरीते हैं, तो पूरे अंगूरों को थोड़ी चाक चाक के देखते हैं, एक को खा के देख लेते हैं, तो पता सल जाता है कि मीठा है, तो भाज दे दे दे, दो पॉंट दे दे तो बील नी भी जगे जगे ज़ार थे, बन में ज़ा रहती थी, तो ज़िस ज़ारी के बेर मीठे थे, उनको तो तो उड़के लाती थी, ये मत समझो, पृते एक बेर को इतनी पगला कोई नहीं होता है, कि पृते एक बेर को आदा खायगा रहाता बगवान के लिए ये बेर मीठे थे, उनको तोड़के सजा के लाती थी भगवान को अरपड करने, भगवान ने खाये, भगवान तो प्रेम देखते हैं न, प्रेम ही उनके लिए सब कुछ है, प्रेम ही परमिश्वर का रूप है, आपके, आप प्रेम से उनको प्रणाम भी करते हैं, दिन मे एक बार भी तो आपकी प्रणाम को स्विकार करते हैं पत्रम पुस्पम फलम तोयम यूमे भक्तिया प्रयच्छती तद्हम भक्ति उप्रतम अशनामी प्रियतात्मना है अर्जुन ऐसे प्रिय भक्त का ऐसे प्रेमी का अर्पन किया हुआ मैं अवश्य स्विकार करता हूं उसके प्रेम को देखती हुए तद्हम भक्ति उप्रतम भक्ति को निहारती हुए कितने भाव से मुझे इसलिए दुर्योधन का भी निमंत्र नाया था दुर्योधन ने राज महलों की 56 व्यंजन तैयार किये थे क्रिशन के लिए इन दुर्योधन ने अपनी रॉयल्टी दिखाने के लिए दूतों को भेजा कि जाओ क्रिशन को निमंत्रन दे के आओ कि आज दुर्योधन के महलों में तुम्हारा भोजन करना दूत गए जूतों जूते पहन के चर मर करते हुए क्रिशन को जहां भी पाया भगवान को बोला कि आज दुर्योधन निमंत्रन बेजा है हे बासदेव क्रिशन आना बुलाया है आपको बोल ठीक है देख देखा जागा देखता हूँ लेकिन थोड़े पल के बाद में बिदुर जीवान नंगे पाउँ चले आ रहे हैं उस बावना को लेकर के कि प्रभु आज मुझे गरीब के घराना मैं भी आपको थोड़ा कुछ एक ताइम भोजन करवाँ बगवान गए हो हाँ बिदुर तो राज घराने में महलों में धृतराश्ट के दरवार में बहुत उचे ओदे पर थे लेकिन राज घराने से जो भी कुछ मिलता था वो गरीबों में बाट देते थे वो अपने घर में नहीं लाती थे नाजाने कैसे कैसे भगवान उनका घर चलाता था कि उनके घर में अच्छी तरह अन जल भी नहीं खाने पी निगलिए तो समझीत साग था कोई कोई भी साग होगा साग बनाया हुआ था और साग ही अरपन किया सरसों का साग होगा यह पालक आलू बनाए होंगे जो भी था अरपन कर दिया साग था विदुर को साग कायो दुर्योधन को मेवा त्यागो साग विदुर घर खायो क्यों तद हम बक्ति उप्रतम भक्ति प्रेम था विदुर कर दे में प्रेम था ऐसा प्रेम प्रभू के साथ आपका उदे होगा उस दिन आप दूसरों को भी ऐसा प्रेम बराब्यावार करने लगेंगे यह रहश है प्रभू के मंदिर में प्रवेश करो वो प्रभू आपकी हिर्दे में है आपका हिर्दे मंदिर है और भगवान ने जैसे पर्थम इस लोग में कहा कि सत्वगुणी भोजन स्रेष्ट है सत्वगुणी भोजन करो भगवान स्री कृष्ण ने अर्जुन के बिना पूछे ये प्रारंब किया है अर्जुन ने सुर्दा के लिए तो पूछा था कि शास्त्रों को नकारते हैं उनके भी इर्दम सुर्दा तो होती है तो वो कौन सी सुर्दा होती है कृष्ण क्या वो रजगुणी होती है सत्वगुणी या तमोगुणी अर्जुन ग्यानी मात्मा था अर्जुन जानता है कि सतोगुन क्या है, रजोगुन क्या है, तमोगुन क्या है यह पूछ रहा है कृष्ण से हम सब के कल्यान के लिए भुवा ने सरदाका बिसे बतलाया और तुरंट बोला कि बोलने लगे कि आहारस्तवपी सरवश्य तिरविदो भवती प्रिया यज्यस्त पस्तथा दानम तेसाम वेदम इमम स्रुनू अर्जुन भोजन भी तीन प्रकार का होता है तिरविदो भवती प्रिया और तीन प्रकार के ही मनुष्यों को तीन प्रकार का भोजन पसंद है अपनी अपनी पसंद से सतोगुनी को सतोगुनी भोजन पसंद है रजोगुनी को रजोगुनी भोजन पसंद है तमोगुनी को तमोगुनी भोजन पसंद है क्यों ये तीन व्यक्ति तीन फैकल्टीज में बट गए कोई सतोगुणी बना कोई तमोगुणी बना कोई रजोगुणी बना कैसे जनम तो एक छोटे से बबल से वातीन होगा लेनिगा डवलोपमेंट किया पेरेंट्स ने और सोसाइटी ने तो इनको इनको रंग चाड़ गए कर्ला चाड़ गए तामोगुण काला रंग है रजोगुण लाल रंग और तो ने सतोगुणी को शफेद रंग क्योंकि उनकी foundation सत्वगुन से ही हुई है और उन्होंने realization किया है अपने जीवन में कि सत्वगुनी भोजनी सबसे स्रेष्ट है और शास्त्रों में भी बखान हुआ है स्वेम भगवान ने भी गीता में इसी बात को बोला है दूसरे अनेक धर्मों के जिनको धर्म कहते हैं यानि संप्रदायों के शास्त्रों में भी यही चीज मिलती है देखने को बुद्ध भगवान के किसी सिष्ट ने कहा कि आप अहिंसा का नारा लगाते हैं हमिशा सदेव अहिंसा की बात करते हैं लेकिन ये साख सबजी खाते हैं फल्प्रूट काते हैं इनमें भी तो जीव है और मचली है या कोई बक्री है उनमें भी जीव है तो बेद क्या है एक जीव को खराब करो उसके शरीर को खराब करो तो उधर भी करो या इधर भी करो फरक क्या है बेद क्या है तो भगवान बुद्ध ने तो बहुत इस पश्टता से समझाया कि ये मनुष्य का शरीर है इसको धारन करने के लिए भोजन तो करना पड़ेगा जीवो जीवश जीवनम जैसुकदेव गुस्वामी जी परिक्षित माराज को उपदेश करते हुए कहते हैं कि जीव ही जीव का भोजन है जीव ही जीव का भोजन है लेकिन आप देखो कि इन जीवों में पराणियों में बहुत से चिडिया ऐसी हैं जो शाका आ रही है और बहुत से ऐसी हैं जो मांसा आ रही है बहुत से जानवर ऐसे हैं जो बिलकुल शाका आ रही है गाय है, गोड़ा है, उट है, हाती है, बंदर है खरगोश है, इरण है, अनेकों और इनके सामने लाख मांस पड़ा हो, ताजा से ताजा ये सूंगते भी नहीं दूर से निकल जाते हैं क्यों? क्योंकि इनकी प्रकरती शाकारी है इनने न ये शरीर प्राप्त किया है, ये शाकारी प्रकरती का शरीर है अगर इमान सार करेंगे, तो ये दूशित हो जाएंगे, इनके शरीर भी, बुद्धी भी, मन भी और ये नश्ट हो जाएंगे, बिक्षिप्ट हो जाएंगे ऐसे ही जानवरों में है, सिंग है उसके सामने, उसको रोटी नहीं चाहिए दाल नहीं चाहिए, उसको मांस चाहिए, क्यों उसका शरीर जो उसने प्राप्त किया वो ऐसी प्रकरती का प्राप्त किया है, और भगवान का ये सब आरेंजमेंट है कि जहां पर हिरनों के जुंड हों, तो उनको बैलेंस ही करने के लिए सिंग है, बाग है, चीते हैं, दूसरे बेडी हैं, बोल्फ, कई मांसारी कुत्ते हैं, बिल्ली है ये बैलन्स को सही बनाए रखने के लिए और भगवान ने इनको पैदा किया मनुष्य है, इसको भी जो दात जो हैं और आत, ये शाकाहरी की प्रदान की, इसका शरीर शाकाहरी दिया लेनी, इसको बुद्धी सभी प्राणियों में सबसे अधिक भगवान ने बक्सी तो ये उस बुद्धी का उप्योग करे, ये दुरुप्योग करे, कर सकता है, ये कोई भी जानवर को मार के खा सकता है पावर है शक्ति है इसके अंदर, और मारने जाने के लिए अब तो बन में जाना ही नहीं पड़ता घर बैटे रहो बस, इस तो और दुकानों के उपर सभी प्रकार के जानवर मिल जाते हैं साप कंचड़े भी मिल जाते खाने के लिए फिर तुम सूर खाओ, चाहिए बिल्ली कुत्ते खाओ, कुछ भी खाओ, सब अवे लेबल है तो खाता है तो हल्दी लगे ने फिटकड़ी रंग चोक हो या जाए लेइन प्रकरती के खिलाप है प्रकरती मनुष्य को शाकाहरी घोसित करती है साइन्टिश्ट ने भी इस बात को, पूरे विश्व के साइन्टिश्ट ने इस बात को घोसित किया है कि ये मनुष्य शाह का हरी प्राणी है फिर हमारे शास्त्र चाहे कुरान हो या बाइबल हो Lord Jesus मांस खाने को मना करते हैं तो करते हैं लेनों को माने कौन कुरान में भी मांस खाना अलाव नहीं है लेनों माने कौन फिर गीता, शास्त्र, आईरुवेद बुद्ध भगवान बुद्ध भगवान ने तो माविर स्वामी, गुरुनानक देव कोई भी मांस खाने को अलाव नहीं करता लेकिन लोग मानते नहीं तो अपने मन मानी ढंक से जीवन जीते हैं बुद्ध भगवान ने कहा कि अचिंत बेदा बेद ये भी जीव हैं, लिए हमको जीने के लिए कुछ खाना पड़ेगा इसलिए हम मनुष्यों का जो सलेक्टेड भोजने वो वेजिटिरियन है, शाकाहरी है अपनी शिश्य को कहा लिए वो ये शिश्य जो है दूसरी दिन जो किसी के दरवाजे पर भिक्षा मांगने गया तो उसने उसके बॉल में मांस का टुकड़ा डाल दिया कटोरे में तो उसने खाया तो नहीं लेकर आया बुद्ध वगवान के सामने और कहा मुझे तो ये देखो मांस का टुकड़ा डाल दिया बॉल के अंदर इसका क्या करूँ इसको खाऊं या नहीं खाऊं बुलियों तो ये भी मिट्टी है और जो आप साख सब्जी बोल रहे है वो भी मिट्टी है आकिर तो ये सब मिट्टी है सब मिट्टी से खड़े होते है बात तो उसने बड़ी पते की बोली कि मिट्टी से ये गाय भैस बनती है मिट्टी से मनुश्य बनते है मिट्टी से पेड़ पौदे बनते है फल प्रूटाते है सबजी आती है तो ये सब तो मिट्टी है फरक क्या है और मुझे तो इमांस का टुकड़ा डाला अब मैं इसको खाऊं या नहीं खाऊं तो बुद्ध वोगा ने कहा कि ये तो बात तेरी ठीक है ये सबी मिट्टी है तो एक कामकर जो जानवर अपने आप ही मर जाए नेचुरल डैथ हो जाए उसका मांस खा ले वो जरूर मिट्टी है डैपिनेट लेन किसी का भले आदमी किसी का घर क्यों बिगाडता है आत्मा को तो तू क्या कोई भी नश्ट नहीं कर सकता लेन ये दूसरों के घरों को क्यों तोड़ता है इनको भी जीने का हाँ है इनको जीने दे और ये तेरा भोजन नहीं है बुद्ध भगवान ने तो इसलिए कहा कि इतनी तो इसके अंदर अकल होगी ध्यान मार्ग में है ये कि मरे हुए जानवर को जो पोईजिनिस्ट हो जाता है इसको मैं क्यों खाऊं जो निच्रल मर गया है उसका तो पोईजिन हो जाता है पूरी बोड़ी का उसको कोई खाता नहीं तो बुद्ध ने सोचा कि ऐसे बोलूँगा तो शाथ ये नहीं खाएगा समझ जाएगा लेकिन बुद्ध भगवान के चले जाने के बाद में और बहुत से जो है बुद्ध लोग मांसार का सेवन करने लग गए कि बुद्ध ने तो बोला है कि खा सकते हूं मरे हुए मांस को तो ये मरा हुआ ही है सब जो खा रहे हम चाहे मार मार घा रहे खा तो मरे आहीं रहे तो अपने अपने तर्क ढूंड लेता है आदमी अपने को उठाने के लिए भी और गिराने के लिए भी कोई भी धर्म मांस खाना अलाव नहीं करता कि मांस मनुष्य का भोजन नहीं है जी ससने जो रॉम में रॉम की जो बड़ी चर्च है वहाँ बेड़ों की बली देते थे मंदिर के अंदर चर्च के अंदर उन्होंने अपने हाथों से वह बेड़ काटने की जो छुरे थे और तकते थे वह सब फैंक दिये भार और बहुत शाउट किया कि डॉन्ट डू इस बिजिनिस बिदमाई फादर वह भगवाने के साथ ये दंदा मत करो कि ये बली देंगे तो भगवान खुश हो जाएंगे कलकत्ता की काली माता को बली लगती थी अभी गॉर्मेंट ने मना कर दिया तो बंद है लिन्वा धेर रख जाते थे हड्डियों के कि मा को बकरे की बली चाहिए मुर्गे की बली चाहिए काली चाली सामे लाइना आते हैं अंत में माला और फल फूल चड़ाए मांस खून से नहीं चुआए सबकी हम समान महतारी काहे कोई बकरा को मारी हम सबकी माता हैं हमारे सामने क्यों तो में बकरे और मुर्गे लाला के मारते काटते हो anyway कलकत्ता गॉर्मेंट ने जो है वो बकरा बली बंद कर दी वाँ पर अभी लड़ू बतासे का बहुग लगता है फिर भी मैंने सुना था पुजारी से पूछा तो कहने लगे कि साल में एक बार बकरा कटता है दशरे के दिन एक बकरा वो अभी रख लिया है निसानी बना करके कि कभी आप बकरी खटते थे कोई भी धर कोई भी शास्तर आपको पत भरष्ट करता नहीं है बलकि सच्चे पत के दर्शन कराते हैं शास्तर जिस पत से आप परमीश्वर को प्राप्त कर लें वो मार्क दिखलाते हैं मांस खाना थोड़ी से कलाते हैं या शराब पीना या जुआ केलना या अवैद इस्त्री बैशा भरती करना नहीं आपको लिफ्ट अप करते हैं शास्तर उठाते हैं आपको पवित्रता प्रदान करते हैं सतोगुणी भोजन को स्रेश्ट खा बगवान ने बगवान ने कहा कि अर्जुनी ये तीन प्रकार के मनुष्य होते हैं सतोगुणी जिन्होंने अपनी शरीर को सतोगुण भोजन खिला से डवलप किया है उनका पूरा शरीर सतोगुण में है फिर उनके विचार बुद्धी भावना सतोगुण में होती है लिए जिन्हों ने अपनी शरीरों को रजोगुन बोजन खिला खिला के डॉलप किया है